पारबडो से तिकच बल्लेबाज उभर कर आए है दोनों कप्तान टॉस के लिए तैयार हेट्स या टेल्स ये कोई नहीं जानता और ये हेट्स कप्तान ने बल्लेबाजी करने का फैसला किया है बड़े ही उत्साहित दर्शकों के साथ स्टेडियम खचा खच भरा हुआ बल्लेबाज के हाथों में खुजली हो रही है इस पावर प्ले का भरपूर फाइदा लेने के लिए फ्रेंट फूट पर आगया है और बढ़िया तरीके से डिफेंड किया बड़ी चतुराई से गेंद की है बल्लेबाज को खेलने के लिए जगा ही नहीं मिली डॉट बॉल फ्रेंट फूट पर आगया है और बढ़िया तरीके से डिफेंड किया गेंद बाज की अपील विकेट कीपर की भी लेकिन नहीं का अमपायर ने उन्हें पूरा यकीन की गेंद पैट्स पर लगी है इस बार क्या ये डिफेंड के लिए जाएंगे जी हाँ ये थर्ड अमपायर के बाज निरने जा रहा है अमपायर ने कहा आउट और चेश्म का माहौल फिल्डिंग यूनिट में शुरुआती काम्याभी में फिल्डिंग यूनिट ने काफी मदद की नए बल्लेबाज आते होए इनको टीम प्लैन के मुदाबिक खेल कर पायरी को संभाना होगा ओवर दे विकेट करने जा रहे हैं कुछ परिवर्दन लाने के लिए एक टपा और गेंड पाउंडरी के बाहर लगता है गेंड बास को कुछ संदेश देना चाते हैं पहली गेंड पे ही चौका पूरी रफ़तार से बॉल की तरफ भाग रहे हैं चुके फिल्ड किया और पेजी से भागते वर्थरो किया ना जवाज फिल्डिंग नॉट आउट का हां अमपायर ने नतीजा बल्ले बास के पक्ष में आउट गेंड सी रविक्टो के अंदर बहुत अच्छे डिलिवरी अमपायर ने वाइड बॉल का इशारा किया इसको बेसिक ड्रिकेट खेलना चाहिए बस अपना नैचरल गेम खेले लगता है हमें एक तूफार देखने को मिलेगा क्योंकि दूसरे चोड़ से भी पेसर आ रहे हैं तंदनाती हुई गेंद पाउंडरी में पारी किनारा और कहीं चली पाउंडरी की होड़ क्रीस पर जबे बल्ले बास ने अच्छा नुमान लगाया बहुत अच्छी फिल्डिंग बैट्समेन को आगे बढ़ने का मौका ही नहीं दिया गेंद बास का धीला प्रयास वाइट गेंद होगी बालर को पूरा विश्वास की बैट्समेन आउट है और अब उन्होंने अमपार की फैसले पर रिवियू मांगा है काश इंफिल्डर्स के पास एक हेलिकॉप्टर होता नहीं तो भाईया ये गेंद रुखने वाली नहीं है ओवर को समब की अच्चो के किसार बैटिंग टीम के लिए बहुत अच्छा ओवर गेंद बाजी के लिए आ रहे हैं मीडियम पेसर पावर प्ले के लिए गेंद बाजी के कप्तान ने फील्डर्स को आगे किया है इस बर डाउन तो पेची से खेल दिया है एक खासा ब्लॉक किया इस मुश्किल गेंद फार इस बर अराउंड तो विकेट करने जा रहे हैं शायद ये बल्ले बाज की लिया तोड़ दे सीधे फिल्डर्स की तरफ मारा जो कि आफसरीड पर था लेकिर गोवी रन नहीं और तो विकेट गेंद भैकने का निरने लिया है लगता है कुछ अलग करना चाहते हैं इस बाहु भली को रोकना ना मुम्किन चार रन और मिलेंगे इन रनों के साथ बल्ले बास का खाता खुला परफेक्ट डिलिवरी और बैट्समैन पूरी तरह धोका खा गए इसको अपना बेसिक गेम खेलना चाहिए और अपनी विकेट नहीं कवानी चाहिए ये है एक जबरतस शाट क्या गर्मा गरम शुरुआत हुई है पहली गेंद पर ही चोका चड़ दिया गेंद पास ने साइड चेंज करने का फैसला लिया है लगता है कुछ खास करने जा रहे है अब पास ने कहा आउट और चेश्न का माहौल फिल्डिंग यूनिट में नया बल्ले बास आता हुआ लगता है अपनी टीम के उमीदों पर ख़ड़ा उतरेगा ओवर्द विकेट करने जा रहे हैं कुछ परिवर्दन लाने के लिए उचलती कूती चलांग लगाती गेंद गई बाउंडरी के बाहर चार रन मिलेंगे बैट्समेन को फील्डर ने बॉल को बहुत जल्दी देख लिया मैदान में बहुत शांदर प्रयास फोर्ड पारी किनारा और गेंचली पाउंडरी के ओर गेंद बाउस बहुत बढ़िया गेंद बाउसी का प्रदर्शन कर रहे है अब इसे अंतक रहे कर इस तारी को संभालना होगा ताकि एक अच्छा टोटल खड़ा कर सके गेंद बाउस बल्ले बाउस का रिदम तोड़ना चाहते है साइड ये हुई कमाल की फील्डिंग आज तो भाईया क्रिकेट से जादा अथलेटिक्स देखने को मिल रहा है एक संतुष्टी पूर्ण समाप्ती हुई बाउलर की क्योंकि बल्ले बाउस के रनों पर अंकुछ लगा कि रखा गेंद बाउस की गुटलेंड के बहुत शानदार डिलिवरी फिल्डर्स का पूरी तरह से वर्चस वो कुछ नहीं मिलने वाला भाई एक बहतरीन गेंज पर उससे भी बहतरीन डिफेंस फ्रेंट फूट पर आगया है और बढ़िया तरीके से डिफेंड किया अच्छा बदलाव यहाँ पर मजबूर किया बल्ले बाउस को डिफेंड करने के लिए और विश्वस में फिल्डिंग तर्शक भी हैरान टेजी से दो रन पूरे किये बल्ले बाउस ने है मानो गेंद बाउस के चेहरे से सारी खुशी छीन लियो दो रन के साथ बल्ले और ये बल्ले की पीचो बीच में से शॉट लगाया ऑन साइट पर चड़ दिया विस फोटक शॉट केंद बाउस रन ऐसे देरे जैसे सरकार का राशन बहुत बढ़िया हुए लगता है हमें एक तूफान देखने को मिलेगा क्योंकि दूसरे चोड से भी हलके हाथों से ऑन सेट पर खेला और बिलकुल आराम से हर एक सिंगल माईने रखता है भईया हवा में स्विंग करते डिलिवरी बल्ले बास बहुत मुश्किल में बांध के रख दिया बल्ले बास को बहुत अच्छा प्रयास गेंद बास द्वारा बॉलर इसमिरने से बहुत निराश ऐसा लगता है रिव्यू के लिए जाएंगे फिल्डिंग कप्तान ने रिव्यू का इशारा किया है लगता है फैसला आप थर्ड अमपायर ही करेंगे यह आउट दे दिया गए आप पायर द्वारा इनको प्री टीम के लिए टिक कर गेम के अंतर खेलना होगा क्या जबरदस फाड़ो डिलिवरी उड़ा के रख दिया बेल्स को बल्ले बाजों के लिए कोई जगा नहीं एक और विकेट के रिए और गेंद बाज को मिली आज की पाँचवी विकेट जबरदस प्रदर्शिम बालिंग टीम का खमासान एक और बल्ले बाज मौका है तीन विकेट लेने का ओ चूग गए इस बार बल्ले बाज ने आगे बढ़कर डिफेंस किया इस पार बहुत अच्छा डिफेंस बैट्समेन का एक शांदार ओवर समाप दुआ हंग होई तूफान से पहले की शांदी इस सबर दस चक्ये के साथ कलाबादी वाली डाइव लगाई हो रते रेक्तरन रोखा गेंद बास के चैरे पर मुस्कुरा हट अच्छी गेंद कोई रन नहीं इस पॉल्पर गेंद को खेलने पर मजबूर कर दिया सूजबूच से की हुई गेंद बाजी इस गेंद को कोई नहीं रोक सकता बल्ले बास को टिकर खेलने के लिए मौका ही नहीं देना चाहते गेंद बास विकेट के दूसरे बेल्स के बत्तिया चली क्या गेंद थी दूसरे छोर पर चम्हेवे बल्ले बास उनको नए बल्ले बास से पूर्ण से होक जिय अपेक्षा है बहुत शानदार डिलिवरी गेंद सी रांदर भुसी और बेल से टकराई एक के पीचे एक यह खोई उन्होंने एक और विकेट एक के पीछे एक ये एक हो ये उन्होंने एक और विकेट बालिंग टीम का निश्चन साक्रमन बल्ले बाजों की तुम्वानों जानी ले ली हो दूसरे छोर पर बिक्टों का पतंचारी उमीद है ये कुछ शुरुआती गेंदों को खेल पाएंगे गेंद बाज कुछ नया करने का प्रयास करना बल्ले बाज ने आगे बढ़ कर डिफेंस किया कैट खेल दिया सीधा फील्डर की उपर से टपा खाया और चौका अपना खाता खोला स्क्राइल में चौके के साथ उनसाइट प्रफलिक किया इस बार कुछ और रनों के लिए गेंद फील्डर के हाथों में और सीरा वापिस फेका एक रन के साथ रनों में इजाफाद जारी रखा बहुत अच्छी गेंद गेंद पास की लेकिन अंथ में बैट्समैन ने शानदार तरीके से उसे डिफेंड किया गेंद बास कुछ नया करने का प्रयास करना तो बिल्कुल सीधा स्लोट में गेंद लेकिन बल्लेबास ने बहुत अच्छे डिफेंस के साथ उसे खेला बार ने कहा आउट और जटन कमा हॉल फिल्ड यूनिट पे बैटिंग टीम का मनुबल काफी उंचा बड़ा फ्रेंट फूट पर आए इंतजार किया और जबाया ये लॉफ्लेब ड्राइब लॉंग ऑन खेतर क्यूबर से और ये चार रन सुन्दर शॉट कद्मों का सही इस्तमाद सुन्दर धंग से पुल किया लेक साइड बे पारी किनारा लगा और गेंजा रही है बाउंडरी के और चारण के लिए और ये लगाया अपना ही जाद किया हुआ हिलिकॉप्टर शॉट हो रही है बाउंडरी की पर साथ बल्ले बास को चौका के रख दिया एक फील्डर बिल्कुल तयार गेंट को पकड़ने के लिए हुआ हवाई फायर लगा दिल को महलेने वाला हिलिकॉप्टर शॉट इस स्पेल में अच्छा ताल मेल बनाने में काफी संखर्ष करना पड़ रहा है क्या घुमावतार स्विंग है एक महंगा ओवर जिसकी भरपाई करने के लिए गेंट बाजी टीम को अच्छी खासी मेहनत करने पड़ेगी परफेक्ट डिलिवरी बल्ले बास पूरी तरह समंझस में बल्ले का बाहरी किनारा लग सकता था इस जनर टिनर शॉट ने भेजा गेंट बास को संदेश आप ऐसी गेंट करते रहिए और चौके खाते रहिए और अपना खाता खोला एक अच्छी शुरुआत क्या हवाई फायर क्या ये इनको महिंका पड़ेगा आसानी से तायरा क्लियर किया अपने इस लॉग ऑन पे लगाए शॉट के साथ क्या शॉट लगाया है भाडू शॉट जो आसानी से स्टेंस को क्लियर कर जाएगा बहुत सुन्दर स्वीप गेंट फील्ड को चीरते हुए निकल गई इन्होंने बहुत से दूपानों का सामना एक साथ किया है बहुत सुन्दर स्वीप गेंट फील्ड को चीरते हुए निकल गई ओवर के अंटिम गेंट पर चार रन गेंड बास का एक खराब ओवर बहुत सुन्दर गेंड स्विंग करती हुए आई गेंड बास किस डिलीफरी ने बल्ले बास को बीट कर दिया है फिर से कोई रन नहीं समझदार बॉलिंग बैट स्विंग किया और चुके ओ भागे शाली रहे बल्ले बास दन दनाता शाट शक्ति शाली शाट लॉंगा उनको भी क्लियर कर दिया बढ़िया कदमों का इस्तमाल यहाँ चार अंदे कर जाएगी और ये आउट ग्रीन बॉल्ल शुरुवाती काम्याबी में फिल्डिंग यूनिट में काफी मदद की इसको अपना बेसिक गेम खेलना चाहिए और अपनी विकेट नहीं कवानी चाहिए इस गेंद के साथ हुई टाटा बाई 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 अंतिम गेंद पर लगा चौका इनकी गेंद बाजी में थोड़ा परिवर्दन है क्या ये कुछ स्पीड अर्जित कर पाएंगे मस्बूत हाथों के द्वारा ये पुल शॉट ये लगाया बेस्बॉल स्टाइल शॉट और गेंगई हवाई आत्रपर और गेंगई चाहरन के लिए दंदना द्यूई गेंच जा रही है ऐसा कड़ा मुकाबला जहां दर्शक सीट से हिले तक नहीं